आपका अल्ला जो है वो इंसानों को बंदर सुवर चुहे साम बना रहा है क्या मामला है जैहिन अदाब सलाम प्रनाम नमस्ते सत्यकाल आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्समुस्लिम स्वाइल ऑफिशल पर उम्मीद आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों और जितने ल नीचे आएं लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा उसको चेंज करकर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वह आप सिलेक कर ले एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा मुमिन साहब हमारे साथ जुड़े जी मुमिन साहब मुझी असलाम आलेकुम आलेकुम असलाम जी मौमिन भाई मैं देख तो मुझे पता नहीं चला क्या मुद्धा क्या है मुद्धा वही है कि आपका अल्ला जो है वो इंसानों को बंदर, सुवर, चुहे, साब बना रहा है क्या मामला है मेरा खाल ये मेटफ़ारिक लिए है कोई डायरक्ती ऐसी बात नहीं है सर तफसीरों को मानते हो हदीस को मानते हो तफसीर पर क्यों जाते हैं झाल जले है अदीज को अदीज के बारे मैं एडम सिकर साभ और मेरे बाई साहल बाई गुजारश ये करनी थी मैंने थोड़ सी बात अगर मुझे टाइम दें तो सुन ले अगर आपके पास करता हूँ अगर मुद्धा रखे नहीं मुद्धा रखे आडम सीकर साब मेरी बात सुन लें जिले भी नहीं मैं बना रहा असल में बात चीए हुई कि जब मुख्तिफ आदिश आई ना उसके बाद उनमें फिर मुख्तिफ जमानों में काट चाट भी होती रही, इस्था वो अदिश का रही ही वो बाते हैं, जईफ अदिशों को तो नकाल दें आप, लेकर उसमें काट चाट भी होती रही, और काट मुझूदा अमारे उल्माए कराम हैं, ये मशायख हैं, वो कहते हैं कि जो अदिश कुरान के मताबक नहीं हैं, उसको आम तसलीम नहीं करते हैं, इस मुझतेहिद ने कहा है, किस मुझतेहिद ने कहा है, किस ने कहा है, ये पहले तो मेरा ख्याल है, ये बास स्टार्ट हुई अपना फ्राई साफ से उसके बाद फ्राई साफ से फ्राई साफ है ये कोन है फ्राई साफ मौदूदी साफ के जो उकिर देखा जिसने ये बात की है इसने तहकी की है अपनी मुख्विब आदीस पे उसको आगे चला है इस वक्त जो जिद्ध मुझे इसका रेफरंस दिखाएं कि इसने कहा है इस तरीके से और उसका यही लफ़् मतलब बनता है यही लफ़् नहीं बनता अब जो इस वक्त मुझूदा अमारे इर्द गर्द जो मुझूद है ना उल्माए कराम उसमें इस वक्त सबस्च ज़्यदा इंटलेक्शल कलास है उसमें जवेद अमद गामदी का नाम जो है ना सरेफरिस्ट ओके गामदी ने आपको क्या का है मुझे एक्जेक्ट वर्ड दें उसके अहाँ उनोंने उसकी उनकी जाहर है उनका एक पूरा दारह है पाक्स्तान से वह वाक्स्तान मैंने कि उसके एग्जैक्ट वर्ड दें एग्जैक्ट वर्ड ये हैं कि वो तकरीबन उसके जहन के मताबक सो से ज्यादा अधीस को वो तस्रीम ने पूछा है उसके एग्जैक्ट वर्ड दें वो किन हदीस को नहीं मानता और क्यों नहीं मानता तू कहता है भी पूराइट की उन्ताबक ने रही पूराइट के नहीं है। के टेक्स्ट के मताबक नहीं है यह दे मुझे कहा लिखाव है उसने कहा जाए उसने थे मेरे बाइ आदम सिखते वो लंभी उनकी अपना जो है ना सर जी मैं आपको क्लेम कर रहा हूं कि आप जुट बोल रहे हैं ऐसा कोई मुसलमान नहीं कि आ आपका दूर संगायो है कि आप मुझे ला कर दिखाईक उसने सबस्क्राइब लाइज सुनते। ओके नेक्स टाइम ले आएगा इन दा मीन टाइम कुरान में मेटाफोर किस जगा पे और किस जगा पे नहीं है ये आप डिसाइड नहीं कर सकते इसके लिए आपको तफसीर और हदीस का सहारा ही लेना पड़ेगा वरना उसके मुझे exact लफ़ लाके दिखाएं क्योंके कुरान में जब आपको का जाता है कि नमाज काइम करो तो फिर वो नमाज कैसे काइम करना है वो मेटाफोर है या अराम से बैठ के काइम करना है या हाथ उठा के काइम करना है ये चीज़ आपको हदीस से ही मिली है इसी त तो यहां को किसी और से नहीं मिलेगी माधरत माधरत सारी उनों का मुखकफ यह है कि जो नभी करिम समय स्वालम कि शूड़ बोली जा रहे हैं आपको पता है नहीं उसका मुखकफ क्या है मुखकफ मुझे एक्जैक्लि उसके आर्टिकल्स में से लाके दें अपको आती नहीं है स्कॉलर्स को आप गलत कोड़ करते है आप बात कि हम उसे करेंगे नमाज आपने कभी पढ़ी नहीं स्कॉलर्स में क्या बोला आपको पता नहीं बात क्या करेंगे आ नमाज जो है वो फर्द जरूर है लेकर अगर बंदा बकाइदगी से नहीं पढ़ता तो इसका ये मतलब है को मुसल्मान नहीं रहता है अजर आप काइदगी से हफते में एक दफा भी पढ़े तो अतायात होनी काईए ना जो नमाज पार रहें कभी बंदा बेच बात माज जाए याज़ जाए आप जैसे लोग को घर दा जा किसी को जाना चाहिए है साहिल पाइगाल अगर मत चाहिए तो बात करूंगा आप सनी तो मैं नहीं करूंगा अच्छा मेरी बात सुन ले ना एक सवाल एक सवाल करो और जल्दी से शॉट मेरा को जल्दी से जी ठीक हो गया क्या अदम भाई आपके नोटस में ये बात है कि जब आप उस तें जिकर का रहे थे कि कुरान पाक जो स्टैंडर्ड हुआ है वो जाम अलदर्स से 1924 में हुआ है और मुख्ति मुसाहिफ की बात भी आपने की है मैं यहाँ पे सिर्फ ये जानना चाहता हूँ वैसे तो सिंपल सा सवाल चले उसको छोड़के मैं सिर्फ ये बात करना चाहता हूँ कि उससे पहले जो साथ सेयद आमद खान ने तफसीर लिखी थी तो वो किस कुरान से उन्होंने लिखी जो उसको इंडिया में उस सवकत अवैलेबल था उस कुरान से लिखी थी आपके पास वहां पे भी साथिया में भी और एजिप्ट में भी हर किसी के पास हर कुरान मुझूद नहीं था लडाई 1924 में हुई किस बात पे थी इसी बात पे तो हुई थी 1924 से पहले सुन लो यार सुन लो अब आंसर लो तुमने सवाल किया अब आंसर लो चुप जिप करो दोनो कानों से सुनो दोनो कानों को खोलो जुबान को बंद करो और सिर्फ सुनो अब लडाई ओके भी नहीं कहो चुप पिंड्रॉप साइलेंस ओके नव, here is the thing एजिप्ट में अर्ली 1900 में मदरिसास को खतम करके सेंट्रलाइजड मदरिसास बनाया गया सेंट्रलाइज स्कूल सिस्टम मनाया गया Now, previously एजिप्ट के अंदर different किसम के मदरिसे होते थे अच्छा, जो मदरिसा अपने स्कॉलर वर्ष को मानता था वहाँ पे वो वर्ष का मुसफ़ कुरान पढ़ाते थे जो लोग अबन कसीर के जमाने से चलते आते वे मदरिसे थे, वो लोग अबन कसीर का कुरान पढ़ाते थे जो लोग दूरी को मानते थे वो दूरी का कुरान पढ़ाते थे जो लोग सूसी को मानते थे, वो सूसी का कुरान पढ़ाते थे, and so on and so forth अब ये भिलकुल ऐसे ही है, जैसे आप इंडिया पाकिस्तान में आते हैं, तो आपके पास हनफी फिका के सबसेक्ट मौजूद हैं, यहां पे इस व्कट जो सबसेक्ट मौजूद हैं वो एक पार्म कुरान हिंगें, उसको उस मुसफ के उपर मानते हैं, लेकिन इनकी हदीसे फरक हो जाती है, एक दूसरी हदीश, एक को मानता है, एक दूसरी को मानता है, एक दूसरी तफसीर को मानता है, ये इस लफल पर डिफरेंस करते हैं, हम बात कर रहे हैं, early 1900s in Egypt, जहां पर even कुरान के मुस्फ़स में फरक था, now centralized school system शुरू हुआ, इनी लोगों के बच्चे, अ स्कूल में जाना शुरू है, जैसे स्कूल में जाना शुरू है, now we have a bigger problem, teacher जो है, वो इबन कसीर के मदरिस्टे से पढ़के आई हुई है, यहां पढ़के आया, वहां पे उसने जो कुरान पढ़ाया, घर में बच्चे ने कुछ और पढ़ा, स्कूल में आके जब उसने centralized school system में आके लिखा, तो उसने लफज अरबी के गलत लिख दिये, इन लोगों को translation लिखने की दुरूरत नहीं है, they are writing the Arabic loves in Arabic, जब उन्होंने गलत लिखने शुरू किये, तो parents आ जाते थे school में लड़ाई करने, कि कुरान तुमारे पाँ गलत है, then they realize कि हमारे पास हमारी एक ही country क के अंदर कोई 10-12 किसम के कुरान चल रहे है, right, now comes a problem कि यार हमें कुरान को standardized करना है, जब ये problem आया तो उन्होंने का यार किस तरीके से कुरान को standardized करें, इन में से सबसे सही वाला कुरान कौन है, उन्होंने ये देखा, नई, बिलकुल नई, क्या उन्होंने देखा किस कुर मुहम्मद के करीब का कुरान है, नई, उन्होंने सिर्फ ये देखा कि कौन से वले type के कुरान के मदारिस सबसे जाद हैं, यानि कि हमारे centralized education system में जो बचे आ रहे हैं, majority किस के student के बचे हैं, तो पता लगा, वो हफ्ज के बच्चों के student है, तो let's say, कि 8 तरह के कुरान चल रह रही है, और बाकी की population जो है ना, बाकी छे तरह के बढ़ रहे हैं, उन्हें किया, यार majority वले कुरान को पकड़ लो, और इसको अपने मदारिस में चला दो, finally, 1924 में हफ्ज के कुरान को इन्होंने standardized कि और बाकी कुरानों को पकड़ के, दरिया नील में बहा दिया, अब ये उस ताइम पे उन लोगों ने नहीं सोचा ना देखा, कि जो हफ्ज का कुरान है, जो हफ्ज है, वो बजाते खुद एक जूटा और मकार करार दे दिया गया हुए, तमाम early scholars के through, ये चीज़ ने देखी नहीं, ये तो जब हम लोगों ने देखा कि हफ्ज चल रहा है, और हम ये लोग उस कुरान को बदल ही सकते, क्योंकि उनने narrative establish कर दिया था, कि कुरान तो कभी बदला ही नहीं, अरभी के कुरान में जेर दबर पेश, शादमात कामा कसरा किसी चीज़ की change नहीं आई, let alone कि उस दुमाने में जेर दबर पेश, शादमात नुक्ते थे ही नहीं, alphabets पूरे थे ही नहीं, लेकिन उनने एक consensus फैकना शुरू कर दिया, एक नया ज्यूट, कि कुरान तो कभी बदला ही नहीं, ये absolutely complete सही कुरान है, वो हफज के उपर उने कर दिया, और हफज एक जूटा है, बुखारी उसे जूटा बोलता है, इमाम मुस्लम उसे जूटा बोलता है, इमने कसीर, every single scholar in the history, वो से जूटा बोलते हैं, इसी विएसे हफज की हदीसों की एक भी कुतब आपके पास नहीं है, जब वो खुद जूटा तो उसकी हदीस की कुतब कैसे होगी, लेकिन कुरान को चुके एजिप्ट ने पकर के, मदारिस में अपने student ज्यादा होने की वैसे उसके एजिप्ट के कुरान को पकड़ लिया, अब आप लोगों को डिफेंड करना पड़ता है और आप लोग ये कहते हो, हाँ, हाँ, वो जूटा है, लेकिन हदीस की कुतब में जूटा, कुरान में जूटा नहीं था, ये अब आप लोगों के scholar का argument आता है, now this is the history, please माइक इस यूर्स, हाँ, माइक इस यूर्स, बोलो, जब बोलता नहीं, बो रहा हूं मेरे जान, मेरे जान मो रहा हूं, वाजारी आपको, एक तो मैं आपकी जान नहीं, दूसरा respectfully बात करें, मैं आप से respectfully बात कर रहा हूं, जान जान माई लफ़जना लाएं, वो अपनी बी भी कहिएगा गल्फरेंड को कहिएगा जी बताइए मैं दो मुहबत से बात का रहा हूं इसलिए मैंने वो सर मैं महबत से आपको किक अट कर दूंगा दोबारा जान जानों लफस ना बूलिए था अच्छ ठीक है लेकर कहने का मकस्द यह कि एक पंदा अगर कनारे पे लगा हुआ है देखें पाकिस्तान में ये लफस आम तोर पर बोला जाता है कि जो बंदा एक्स होता है ना उसका गेटवे जवे जवेद हम अगाम दी है अगर आम उसके नारे के क्रीग लगे है आपने जो भी हो अगर आपने टटी में रहना है सर आपकी मरजी है आपकी खवाइश है आपकी लीए मुझे आके ना सिखाईए फिलीज आपने सवाल किया था उसका मने जवाभ दे दिया कोई और सवाल है इसके अगेंस्ट तो कर नहीं तो बाइबाइ जो मर्जी करते हैं आपकी जिंदगी है आपने जहन्नम में रहना है तो रहें सर मैं नहीं रह सकता हूं देखें हम भी किसी फैसले पर कोशें के लिए आपकी स्ट्रीम इतने अर्से से सकते हैं आच्पी पूर्ण को फालो करना बनता है के नहीं बनता है यार अभी जो इस तफसीर अभी मैंने जो दस मिनट बोला है उसको जा कर देखो बनता है के नहीं बनता है जाए ते लास्ट ने भी आये थे ये और ये कह रहे थे मैं कंफर्म नहीं करूंगा मैं एक्स-मुस्लिम हूँ क्या नहीं हूँ शाद वही वाले भाई है नहीं लास्ट ने यार लेको साहिल इस बंदे को मैंने अब दस मिनिट इतनी कहानी बताई है कितनी स्टूपिड बात है यार इतनी तफसीर सुनने के बाद नहीं है मैं यह कह रहा हूं कि इसके लावा जिन को अपना आपने वर्जन का जिकर किया है इसमें दीगर वर्जन आपने आड़ पताए हैं या ज्यादा पताए हैं कितने वर्जन है इसके जो मुसाहिफ जिसको आठाइस यहर आप ऐसा करो एक काम करो एक काम करो आपकी सबसे पहली तफसीर राइटर किस ने लिखी थी तेबरी ने राइट सेबरी को जाके कुरान.ksu.org से कुरान.ksu.sa से जाके कवर टू कवर गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट करके पढ़ लो उसके बाद भी अगर इसलाम में रहना अपसंद करोगे तो रहना जाओ, एक तफसीर बस पढ़ लो, cover to cover, छोड़ना कुछ नहीं, और फिर देखना है कि क्या कुरान अल्ला की किलाम हो सकती है, क्या वाकि जब इतने ज्यादा वो लोग उसके अंदर बता रहा है, कि या किसी ने ये कहा, किसी ने ये कहा, किसी ने ये कहा, इस आयत में कुछ की कि तफसीर पढ़ने के बाद, फिर भी आपको दिल करें कि ये अल्ला के किलाम हो और प्रिजर्वड है, तो जरूर इसलाम में रहना वरना छोड़ देना, बाकी आपकी मर्जी, जाओ, नहीं मर्जी नहीं है, बात ये है, कि बात मैं पहले भी यर्ज करा हूँ, आप बात थोड़ शी सुनने के, थोड़ा सुनने मेरी बात दीज़, कि बात जो है ना, एंड बे लगी है, सर आप एक को बोलते हैं, वन बाई फॉर्थ की स्पीड बे, ठीक है, दूसरा आपकी स्पीड जयाद है ना, आपकी स्पीड जयाद है ना, मेरी जो है, अरे मुमिन भाई, आपकी स्पीड बहुत स्लो है, देखिए आपको यार हमने अल्डेडी जो था आपका जो कुशन था, वो बता दिया है, अब आप जो है, उस पर गोलों फिकर करें, और फिर उस हिसाब से डिसाइड करें, कि आपको एंड पर ही लगे रहना है, या उससे बाहर निकलना है, इससे जादा हम आपसे नहीं कह सकते कुछ, नहीं बाहर निकलने के चकर मैं हो ना, लेकर यहां पर पैंट जो सक्तियां बड़ी है ना, पाकिस्तान में, नहीं वो तो एक अलग मसला है, क्या आप दिल से पहले बाहर निकल जाते हैं, आपको कोई यह नहीं कह रहा है कि धिन पाकिस्तान में रहा कि आप एकस मुसलिम किस तरह हो चकते हैं, यह मेरे बाई आदम सिंगे को बाहर जाती है, लेकिन क्या आप दिल से आपने इसलाम को गलत समझ लिया, तकरीबां समझ लिया, तो तकरीबां से आगे स्टेज में आप जाईए, थोड़ा तहकीक करिए, और जब पूरे जब बाहर निकल जाओगे, तो आपके इदर बताईए, जब आपकी स्टेम सुनता हूं तो वो भी तुत, आवाज चली गई आपकी, क्या मेरी आवाज नहीं आ रही है भाई, नहीं आ रही है आपकी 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 आप मुझे एक्स मॉमन कह लें तो अच्छी बात है चलिए हमारे भाई एक्स मुस्लिम हो चुके हैं दिल से लेकिन चुके वो पाकिस्तान से हैं तो खुले तोर पे वो वहाँ पे नहीं बता सकते हैं डाट इस अबसूटली फाइन तो आदम सीकर आपको नहीं पता है आप जिस मरले से गुझ रहे है हम सबको पता है वो झालम गुझ रहा है आरस मुझ रहा है जी जी बिलकुL था गैसर, आप देखिए अगर पाकिस्तान से आप किसी तरीके से बाहर निकल सकते है और कोशिश करके बाहर निकल जाएए ठीक है प्यारे भाई साही हो गया आपका शुक्रिया लेकर मेरी ये गुजारश है कि किसी ने किसी तरीके से आप मुझे गड़ स्ट्रीम में ले लें तो आपकी मेरमानी होगी जब आप स्ट्रीम अपना मुसलमानों के लावा दूसरी स्ट्रीम किस दिन करते हैं तर्ज एक और नौन मूमिन स्ट्रीम में आप जुड़ जाएगा कौन सा कौन सा दिन है मेरे बाई अपना जुम्राद को दो पहर में एक बज़े के बाद में अच्छे वो सुबा का टाइम है जुम्राद का जी जी दो पर का टाइम है ठीक हो गया मैं जाएगा ठीक हो गया ठीक हो गया ठीक हो गया ठीक यू प्यारे बाई ठीक यू बेरी माज जी थैंक यू बेरी माज जी थैंक यू बाई